हेलो स्टूडेंट्स, आज हम जो चैप्टर पढ़ रहे हैं बीएससी पार्ट सेकंड के पेपर थर्ड में, उसका नाम है microbial nutrition growth and culture. इसमें हम माइक्रोब्स के न्यूट्रिशन के बारे में पढ़ेंगे, उनके अंदर ग्रोथ कैसी होती है और किस तरह की होती है इसके बारे में पढ़ेंगे, और कल्चर क्या होता है, कल्चर मीडियम क्या होते हैं, इन सब के बारे में आज हम इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे। आज मैं आप लोगों को बताऊंगी माइक्रोबियल न्यूट्रिशन के बारे में। तो हर एक जो लिविंग ऑर्गेनिज्म होता है उसकी को ऊर्जा की ज़रूरत होती है, और ये ऊर्जा की जो प्राप्ति है और नए जो सेलुलर कंपोनेंट्स के निर्माण के लिए जो न्यूट्रिएंट्स की भी निरंतर आवश्यकता रहती है। तो क्या होते हैं न्यूट्रिएंट्स? पोषक वो पदार्थ होते हैं जिनका उपयोग ऊर्जा उत्पादन और बायोसिंथेसिस हेतु किया जाता है। मींस न्यूट्रिएंट्स किनको कहते हैं? जिनका यूज़ हम एनर्जी प्रोडक्शन के लिए और बायोसिंथेसिस एक्टिविटीज़ के लिए करते हैं। तो बैक्टीरिया में भी जो एनर्जी के लिए या बैक्टीरिया में भी ग्रोथ के लिए न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत होती है। तो बैक्टीरियल स्ट्रक्चर की दृष्टि से यदि हम देखें तो ये बहुत छोटी सी संरचनाएं होती हैं, लेकिन ये डिफरेंट हैबिटेट्स में पाई जाती हैं, अलग-अलग तरह के आवास में पाई जाती हैं। इस वजह से इनकी जो न्यूट्रिशन के जो प्रोसेस हैं, जो पोषण जो है वो कई सारी विधियों से होता है। इनके अंदर न्यूट्रिशन के आधार पर जो बैक्टीरिया हैं वो ऑटोट्रॉफ्स हो सकते हैं, हेटेरोट्रॉफ्स हो सकते हैं, सेप्रोफिटिक हो सकते हैं, पैरासिटिक हो सकते हैं, किसी भी तरह के ये जो, क्योंकि अलग-अलग हैबिटेट्स हैं इसलिए वो किसी भी तरह के जो है उनके न्यूट्रिशन हो सकता है उनके अंदर। Now different conditions में पाए जाने जो बैक्टीरिया में पाए जाने वाले जो बैक्टीरिया हैं उनकी जो आवश्यकता है वो भी अलग-अलग होती हैं। मीन्स उनके एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग उनकी आवश्यकताएं होती हैं। बैक्टीरिया के अंदर एंजाइमों की उपस्थिति के कारण जो बायोकेमिकल रिएक्शंस हैं वो चलती रहती हैं। मींस मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ जो चलती रहती हैं, जैसे कि यूकैरियोट्स में होता है उसी तरह से ही प्रोकैरियोट्स में भी ये बायोकेमिकल जो एक्टिविटीज़ हैं वो तरह, दो तरीके की होती हैं। एक तो संश्लेषी क्रियाएं जिनको एनाबॉलिक कहते हैं और दूसरी कैटाबॉलिक जिसमें कि विघटनकारी क्रियाएं इनके अंदर होती हैं। तो एनिमल के ग्रोथ के लिए और उनके रिप्रोडक्शन के लिए एनाबॉलिक रिएक्शंस का ज़्यादा होना ज़रूरी होता है। ठीक है, तो इस वजह से जो एनिमल्स हैं उनको न्यूट्रिएंट्स मिल लेते हैं, न्यूट्रिएंट्स उनके एनर्जी प्रोडक्शन और बायोसिंथेसिस के लिए काम आते हैं। बायोसिंथेसिस की वजह से ये जो रिएक्शंस जो पूरी होती हैं वो किस वजह से होती हैं? मेटाबॉलिक रिएक्शंस की वजह से होती हैं। मेटाबॉलिक रिएक्शंस जो हैं वो कितनी तरह की होती हैं? दो बार दो तरह की होती हैं, एनाबॉलिक और कैटाबॉलिक। और एनर्जी प्रोडक्शन, न्यूट्रिशन और जीवन की क्रियाएं सही तरीके से चलती रहें, इस वजह से एनाबॉलिक रिएक्शंस की कंपैरेटिवली ज़्यादा ज़रूरत होती है। Now common nutrition nutrients न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट्स क्या होती हैं बैक्टीरिया की, मींस कौन-कौन से जो ज़रूरत है बैक्टीरिया के अंदर। तो बैक्टीरिया के ऑर्गेनाइजेशन को यदि हम देखें तो इनका जो शरीर का भार है 95% भाग जो है वो carbon, hydrogen, nitrogen, oxygen, sulphur, potassium, calcium, magnesium और फेरस का बना हुआ होता है। इन, इन माइक्रो, इन जो न्यू, ये जो न्यूट्रिएंट्स हैं इनको हम क्या कहते हैं, मैक्रो न्यूट्रिएंट्स या मैक्रो एलिमेंट्स इनको हम कहते हैं, क्योंकि सूक्ष्म जीवों को ज़रूरत कुछ ज़्यादा मात्रा में इन न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत होती है। इनमें से जो पहले हैं कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, फास्फोरस और सल्फर, ये सब क्या है, किसका निर्माण करते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स का, प्रोटीन का, न्यूक्लिक एसिड्स का, फैट्स का ये निर्माण करते हैं। इसके अलावा जो पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम और फेरस आयन हैं वो इनके शरीर के अंदर पॉजिटिव आयन्स के रूप में प्रेजेंट रहते हैं, जो कि विभिन्न प्रकार के कार्यों को संपन्न करने में सहायक होते हैं। तो मैक्रोन्यूट्रिएंट्स कौन से हो गए, carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, sulphur, phosphorus, calcium, magnesium and ferrous. इसके अलावा कुछ बैक्टीरियाज को माइक्रो एलिमेंट्स की भी ज़रूरत होती है। माइक्रो एलिमेंट्स कौन-कौन से हैं, जैसे कि जिंक है, कोबाल्ट है, मॉलिब्डेनम है, निकल है, कॉपर है, ये भी बैक्टीरिया के शरीर में कोशिकाओं में प्रेजेंट रहते हैं। तो इन माइक्रो न्यूट्रिएंट्स का, का, की भी ज़रूरत जो है वो कोशिकाओं को होती है। तो ये जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं वो यूजुअली एंजाइम्स और जो को स्टिमुलेटर्स होते हैं उनके घटकों के रूप में ये शरीर के अंदर प्रेजेंट रहते हैं और एक तरह से कैटेलिस्ट की तरह या उत्प्रेरक की तरह से ये काम करते हैं। तो कहीं कहीं पर डिपेंड करता है एनिमल्स कहाँ रहता है उसके आधार पर कुछ बैक्टीरियाज को जिंक की ज़रूरत होती है, कुछ बैक्टीरियाज को मैग्नीज की ज़रूरत होती है, कुछ को फॉस्फेट समूहों की ज़रूरत होती है और कुछ एनिमल्स जो होते हैं डायटम्स जैसे हैं उनकी सेल वॉल में सिलिका पाई जाती है तो उनको सिलिका की आवश्यकता होती है। तो अधिकांश जो बैक्टीरिया होते हैं उनको सोडियम की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन जो मैराइन वाटर के अंदर पाए जाते हैं उनके, उनको सोडियम की, उनके, उनके अंदर जो सोडियम की कंसंट्रेशन है वो कंपैरेटिवली ज़्यादा होती है। नाउ न्यूट्रिशन क्या होता है? वे समस्त क्रियाएं जिनके द्वारा सजीवों को आवश्यक पदार्थों की आपूर्ति की जाती है न्यूट्रिशन या पोषण कहलाती है। और न्यूट्रिएंट्स क्या है? न्यूट्रिएंट्स कच्चे पदार्थ हैं जिनका कम या अधिक मात्रा में कच्चे पदार्थों के रूप में उपयोग किया जाता है, रॉ मटेरियल्स के रूप में जिनका उपयोग किया जाता है। तो शरीर की जो मेटाबॉलिक रिएक्शंस हैं उनको सुचारू रूप से चलाने के लिए बैक्टीरियाज को ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक मेटाबोलाइट्स की निरंतर ज़रूरत पड़ती रहती है। और इन ऑर्गेनिक मेटाबॉलिक पदार्थों को ही सामान्यतः हम फ़ूड कहते हैं या भोजन कहते हैं। Now nutritional types of micro organism micro organisms के लिए माइक्रो ऑर्गेनिजम्स में कितनी तरह के न्यूट्रिशन प्रकार हो सकते हैं? सभी सजीवों में ग्रोथ के लिए ऊर्जा, हाइड्रोजन और इलेक्ट्रॉन्स की बेसिकली ज़रूरत होती है। ये सभी ऑर्गेनिजम्स में, सभी लिविंग जो एनिमल्स हैं, उनको ज़रूरत होती है। तो पोषकीय आवश्यकताओं के आधार पर माइक्रोब्स को अलग अलग श्रेणी में रखा गया है। कौन कौन से? सबसे पहले ऑटोट्रोफ्स। ऑटोट्रोफ्स मीन्स ऑटो खुद, ट्रोफ्स मीन्स खुद खाना जो बनाते हैं। इन माइक्रोब्स में प्रकाशीय ऊर्जा के द्वारा अपना भोजन खुद बनाया जाता है, मीन्स अपना फ़ूड ये खुद बनाते हैं, प्रकाश की ऊर्जा की सहायता से इनको ऑटोट्रोफ्स कहते हैं। हेटेरोट्रोफ्स वह अन्य सजीवों के द्वारा पहले से निर्मित कार्बनिक पदार्थों के विघटन से ऊर्जा की प्राप्ति करते हैं। मीन्स जो ऑटोट्रॉफ्स ने खाना बनाया है वो ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस की फॉर्म में होता है और इस ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस को को हेटेरोट्रोफ्स यूज करते हैं अपनी एनर्जी के लिए। नेक्स्ट है फोटोट्रॉफ्स। ऐसे माइक्रोब्स प्रकाशीय स्रोत को ऊर्जा के रूप में काम में लेते हैं, मीन्स लाइट, सनलाइट को जो uh, काम में लेते हैं उनको हम फोटोट्रॉफ्स कहते हैं। कीमोट्रॉफ्स ऐसे माइक्रोब्स जो ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस के ऑक्सीडेशन से एनर्जी प्राप्त करते हैं उनको हम कीमोट्रॉफ्स कहते हैं। लिथोट्रॉफ्स इस तरह के बैक्टीरिया जो रिड्यूस्ड इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस को इलेक्ट्रॉन के स्रोत के रूप में काम में लेते हैं उनको हम लिथोट्रॉफ्स कहते हैं। मीन्स यहाँ पर सब्सटेंस क्या है, रिड्यूस्ड और इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस हैं और इनके जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उनको वो काम में लेते हैं। ऑर्गेनोट्रॉफ्स, तो इस तरह के जो माइक्रोब्स हैं वो ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस को प्लस हाइड्रोजन को प्लस इलेक्ट्रॉन्स को अपने यूज में लेते हैं। ऑर्गेनो मीन्स ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस को। फोटो ऑटोट्रॉफ्स, तो इस तरह के जो माइक्रोब्स हैं, फोटो मीन्स लाइट को, ऑटोट्रॉफ्स मीन्स खुद खाना बनाने वाले हैं, तो लाइट की प्रेजेंस में CO2 के साथ में वो अपना खाना खुद बनाते हैं, तो प्रकाशीय ऊर्जा और CO2 को ये काम में लेते हैं। कीमोहेट्रोट्रॉफ्स, ये माइक्रोब्स ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस को ऊर्जा, हाइड्रोजन आयन कंसन, हाइड्रोजन आयन और इलेक्ट्रॉन्स एंड कार्बन के स्रोत के रूप में काम में लेते हैं। ठीक है, तो इसी तरह से फोटोलिथोट्रॉफिक हेटेरोट्रॉफ्स, फोटो नाम से ही सारी चीजें पता चल रही हैं। ये माइक्रोब्स जो हैं प्रदूषित जलीय स्रोत में जो गंदा पानी होता है उसके अंदर पाए जाते हैं। ये कार्बनिक पदार्थों को कार्बन के स्रोत में हाइड्रोजन, H2S और सल्फर की फॉर्म में और इलेक्ट्रॉन्स दाता के रूप में ये उपयोग में लेते हैं।
कीमोलिथोट्रोप्स, कीमोलिथोट्रोप इस समूह के जो माइक्रोब्स हैं वो ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस के ऑक्सीडेशन से ऊर्जा और इलेक्ट्रॉन्स की प्राप्ति ये करते हैं। एंड मिक्सोट्रोफिक, इस ग्रुप के जो माइक्रोब्स हैं वो ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस को ऊर्जा के स्रोत के रूप में काम में लेते हैं। तो वैरायटी है माइक्रोब्स के अंदर उनके हैबिटेट के अकॉर्डिंग कि वो अलग-अलग स्रोत स्रोतों से एनर्जी को काम में लेते हैं। नाउ न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट्स जो हैं वो क्या हैं? तो माइक्रोब्स के जो शरीर की जो मेटाबॉलिक एक्टिविटीज को संपन्न कराने के लिए, उनकी जो रिप्रोडक्टिव ज़रूरतें हैं उनको पूरा करने के लिए और एनर्जी प्रोडक्शन के लिए कुछ चीज़ों की आवश्यकता होती है, जैसे कि कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है उनको, नाइट्रोजन, फास्फोरस और सल्फर की भी ज़रूरत होती है उनको, कुछ ग्रोथ फैक्टर्स होते हैं उनकी भी ज़रूरत होती है, और रिक्वायरमेंट ऑफ एनवायरमेंटल फैक्टर्स, जो एनवायरनमेंट के फैक्टर्स होते हैं उनकी भी ज़रूरत इनको होती है। तो इन पॉइंट्स को अब हम आगे दूसरे वीडियो में पढ़ेंगे। Thank you.